आप में से ज़्यादातर बच्चे परेशान होते हैं कि अरे 50% ऑब्जेक्टिव बोर्ड में आता है, मैं ऑब्जेक्टिव की तैयारी कैसे करूं, ऑब्जेक्टिव की तैयारी कैसे करूं। तो बच्चों सही बात यह है कि जब आप टेक्स्ट बुक को पढ़ेंगे यानी थॉरो पढ़ेंगे, पूरी थ्योरी को अच्छे से समझेंगे तो सारे ऑब्जेक्टिव्स बड़ा आसानी से बनेंगे। हम अपने ऑफलाइन क्लास में बच्चों को अक्सर दिखाते हैं, कभी-कभी बीच में क्वेश्चन सब उठा करके क्वेश्चन बैंक का जो पूछा हुआ क्वेश्चन सब है और कहते और वो लोगों को जो थ्योरी पढ़ाए हैं उससे पूछते हैं उस बच्चे लोगों से, तो लोग धड़ाधड़ जवाब दे देते हैं। क्यों जवाब दे पाते हैं? क्योंकि उन्होंने थ्योरी को गहराई से पढ़ा है। तो जब आप गहराई से पढ़ेंगे तो ऑब्जेक्टिव अपने से बनेगा। ऑब्जेक्टिव रटने की चीज़ नहीं है कि आप उसको याद कर लेंगे, ऑब्जेक्टिव को रटेंगे। अगर आप एक ऑब्जेक्टिव रट लेंगे, उसी को दूसरा घुमा कर पूछेगा फिर आपसे नहीं बनेगा, दूसरा रट लेंगे तीसरा नहीं बनेगा। जब आप एक बार सारी बातों को समझ जाएंगे तो सारा ऑब्जेक्टिव आपसे बनेगा। आप एक उदाहरण लीजिए, जैसे आप रट लेते हैं सीता राम की पत्नी थी, तो ठीक है आपने याद कर लिया। अब आपको पूछ देगा जनक की, जनक की कौन लगती थी सीता, तो फिर आप याद करिएगा अच्छा जनक की बेटी लगती थी सीता। फिर आपको पूछ देगा अच्छा दशरथ की कौन लगती थी सीता, फिर आप याद करिएगा दशरथ की बहू लगती थी सीता। फिर आपको पूछ देगा अच्छा भरत की कौन लगती थी, फिर आप याद करिएगा भाभी लगती थी। कितना आप याद करिएगा। इस अच्छा कि एक बार समझ लो कि जनक की बेटी सीता थी जिसका विवाह राम से हुआ था, राम दशरथ के पुत्र थे और दशरथ जी के चार लड़के थे, राम, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न। अब आपको सारी कहानियों का, सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा। मेरे कहने का मतलब थ्योरी को डिटेल में पढ़िए। जब आप थ्योरी को ठीक से पढ़ लीजिएगा तो सारा ऑब्जेक्टिव आपको खुद ब खुद बनेगा। ऑब्जेक्टिव रटने की चीज़ नहीं है। ये कमजोर टीचर, बुजदिल टीचर, जिन्हें फिजिक्स का एबीसीडी का ज्ञान नहीं है, वो बच्चों को ऑब्जेक्टिव रटवाते हैं। ऑब्जेक्टिव रटने की चीज़ नहीं है। आप बताओ ना, JEE मेन में, एडवांस में, NEET में, सब जगह तो ऑब्जेक्टिव ही पूछ रहा है। कितना ऑब्जेक्टिव रटोगे बेटा, कितना रटेगा, कितना? एक बार थ्योरी ठीक से समझ लेगा तो सारा ऑब्जेक्टिव बनेगा, सारा प्रॉब्लम्स बनेगा। समझ रहे हो ना? ओके।